नमस्कार, कमोडिटी के मृत्युंजय मंत्र में आपका स्वागत है और आज हम इसमें बात करेंगे मॉनसून की। मॉनसून की बात इसलिए क्योंकि पिछले कुछ दिनों में मॉनसून की चाल बहुत बेहतर हुई है और आप याद कीजिए जून के शुरुआती दिनों को, जब मॉनसून की जो बारिश है वो बहुत बहुत कम हुई थी और इतनी कम हुई थी कि डेफिसिट, मतलब सामान्य के मुकाबले जो मॉनसून की कमी थी वो 50% से ज़्यादा तक पहुंच गई थी। लेकिन जून के आखिर में मॉनसून ने ऐसी रफ्तार पकड़ी कि अब सामान्य के मुकाबले मॉनसून सिर्फ 5% कम रह गया है। जबकि सिर्फ 2 हफ्ते पहले की अगर बात करें तो 2 हफ्ते पहले सामान्य के मुकाबले 30% कम बारिश थी और ये डेफिसिट अब घट के 5% पे आ गई है। तो बहुत अच्छी बारिश हुई है। मध्य भारत में, सेंट्रल इंडिया में जो डेफिसिट है मॉनसून का वो 51% से घटकर 4% पे आ गया है, मतलब सिर्फ 4% की कमी अब रह गई है मॉनसून की सेंट्रल इंडिया में। उत्तर पश्चिम राज्यों में 37% ज़्यादा बारिश हुई है। इसके अलावा दक्षिण भारत में डेफिसिट 51% से घट के 26% पे आ गया है। और साथ ही अब ये उम्मीद की जा रही है कि अगले कुछ दिनों में कोंकण, गोवा, गुजरात में अच्छी बारिश हो सकती है। इसके अलावा दक्षिण भारत में हालांकि ये कहा गया है कि मॉनसून की रफ्तार अगले कुछ दिनों में धीमी रहेगी। तो मॉनसून में बहुत अच्छी रिकवरी आई है। अब हम आपको बताते हैं कि देश के अलग अलग हिस्सों में किस तरह से बारिश हुई है, आंकड़ों के जरिए जरा इसको आप समझिए। पूर्वी और उत्तर पूर्व भारत में 17% कम बारिश हुई है अब तक। इसके अलावा उत्तर पश्चिम में 37% ज़्यादा बारिश हुई है और दक्षिण मध्य भारत में 6% कम बारिश हुई है और दक्षिण भारत में 32% अब तक कम बारिश हुई है। पिछले एक हफ्ते की चाल को अगर हम देखें तो हफ्ते भर में मॉनसून की चाल बहुत बेहतर रही है। देश के कई हिस्सों में बहुत अच्छी बारिश हुई है और इसीलिए ये आंकड़े अपने आप में दिलचस्प हैं। पिछले एक हफ्ते में गुजरात में 149%, जी हाँ 149% ज़्यादा बारिश हुई है। उत्तर प्रदेश में 81% ज़्यादा बारिश हुई है। इसके अलावा बिहार में, जहाँ पर कि जून में मॉनसून ने बहुत परेशान किया, बहुत कम बारिश हुई थी, वहाँ पर भी पिछले एक हफ्ते में 71% ज़्यादा बारिश हुई है। तमिलनाडु में 33% ज़्यादा बारिश हुई है। राजस्थान में 19%, एक हफ्ते की बात मैं कर रहा हूँ, ज़्यादा बारिश हुई है। और मध्य प्रदेश में 19%, महाराष्ट्र में 22% ज़्यादा बारिश हुई है। अब आपको बताते हैं कि पिछले एक हफ्ते में कौन कौन से ऐसे राज्य हैं जहां पर मॉनसून की बारिश कम हुई है पिछले एक हफ्ते में। इसमें उड़ीसा सबसे ऊपर है, 71% कम बारिश हुई है पिछले एक हफ्ते में वहां पर। छत्तीसगढ़ में 47% कम बारिश हुई है।
असम में 29%, अरुणाचल प्रदेश में 37%, हिमाचल में 38% और मणिपुर में 37% कम बारिश पिछले एक हफ्ते में हुई है। लेकिन अब मौसम विभाग का और स्काईमेट जो कि निजी एजेंसी है, दोनों का ये कहना है कि अगले कुछ दिनों तक मानसून की चाल बेहतर रहेगी, अच्छी बारिश होगी। हालांकि स्काईमेट का ये कहना है कि अगले 3-4 दिन अच्छी बारिश होगी, उसके बाद मानसून की रफ्तार थोड़ी धीमी हो सकती है, इस बात की संभावना जताई गई है। हालांकि पूरे सीजन के लिए मौसम विभाग ने, आईएमडी ने सामान्य मानसून का अनुमान जताया है, जबकि स्काईमेट ने पूरे सीजन के लिए सामान्य से कम मानसून की बात कही है, उसका अनुमान जताया है। अब जरा आप ये समझिए कि अच्छा मानसून और ख़राब मानसून आंकड़ों के जरिए कैसे माना जाता है। तो अगर 96 से 104%, मतलब 96 से 104% अगर बारिश होती है तो ये सामान्य मानसून की कैटेगरी में आता है। 96 से लेकर 90%, 96% से कम और 90% से ज़्यादा बारिश अगर हो तो उसे सामान्य से कम मानसून कहते हैं, और 90% से अगर कम बारिश हो तो उसे डेफिसिट माना जाता है। ये मानसून की परिभाषा है आंकड़ों के जरिए। और 104 से लेकर 110% तक अगर बारिश हो तो उसे सामान्य से ज़्यादा बारिश कहा जाता है, और 110% से भी अगर ज़्यादा बारिश हो तो इसे एक्सेस रेन कहा जाता है, हैवी रेन कहा जाता है। ये आंकड़ों के जरिए है। अब दक्षिण पश्चिम मानसून का जो पूरा सीजन है वो 4 महीने का होता है, जून से लेकर सितंबर तक। और सालाना बारिश का जो पूरे साल में जो बारिश होती है 75% बारिश इसी सीजन में होता है, दक्षिण पश्चिम मानसून के सीजन में होता है। सबसे ज़्यादा बारिश जो है वो जुलाई के महीने में होती है। जुलाई का कंट्रीब्यूशन 33% है। पूरे मानसूनी बारिश में जुलाई का हिस्सा सबसे ज़्यादा है 33% का। और जून और जुलाई का महीना खरीफ की बुआई के लिए बेहद अहम होता है। धान, मक्का, गन्ना, दलहन, तिलहन, इसकी बुआई के लिए बहुत महत्वपूर्ण होता है। और ये मानसून के आंकड़े हैं। तो लिहाजा मानसून के मोर्चे पर अच्छी खबर आई है। उम्मीद करते हैं कि आगे भी मानसून की चाल बेहतर रहे ताकि खेती किसानी के मोर्चे पर कोई चिंता ना हो, क्योंकि अच्छा मानसून होना ना सिर्फ खेती के लिए बेहतर है बल्कि पूरी इकोनॉमी के लिए एक बड़ा बूस्टर साबित होता है अच्छा मानसून।